नमस्कार, मैं R.D. Bharti और आप देख रहे हैं Bihari Sultan. बिल्कुल ताज़ा अपडेट्स लेकर हम प्रस्तुत हुए हैं आपके सामने। मजदूर जीत गए और सरकार हार गई। आज की सबसे बड़ी खबर है, मजदूर जीत गए और सरकार हार गई। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और आज चौवन दिन बीत गए लॉकडाउन का, आज लॉकडाउन थ्री का अंतिम दिन है, सत्रह तारीख, और लॉकडाउन फोर शुरू होने वाला है। और लॉकडाउन फोर में कहाँ-कहाँ छूट होगी, क्या-क्या चीज़ खोले जाएंगे, क्या-क्या चीज़ें बंद होगी, ये सब हम अगले वीडियो में बताएंगे। लेकिन सबसे अहम खबरें हैं कि मजदूर जीत गए और सरकार घुटनों के बल पे आ गई। ये सबसे तेज खबर है जो ट्रेंडिंग में चल रही है। और रही बात ये कि आप जानना चाहेंगे, पूरा वीडियो जरूर देखिए और इसमें आपको पता लग जाएगा कि हमारे जितने भी मजदूर भाई हैं वो कैसे जीत गए। क्योंकि कल सोमवार 18 तारीख को इलाहाबाद हाई कोर्ट में एक रिट याचिका दाखिल हुई थी जिसकी डेट है, और इलाहाबाद हाई कोर्ट ने सवाल किया था उत्तर प्रदेश सरकार से कि आपने संसद के बनाए हुए सेंट्रल लॉ जो ऑलरेडी एस्टैब्लिश है उसको आप कैसे ख़त्म कर सकते हैं। यानी लेबर लॉ जो श्रमिक कानून में बदलाव किया था योगी सरकार, उन्होंने ये कहा था कि 8 घंटे के बजाय 12 घंटे इनसे काम लेंगे, और तो और जो ओवर टाइम का पैसा नहीं देंगे और इनका कोई कोर्ट नहीं सुनेगा, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं होगी। लेकिन जब इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कड़े लहजों में जवाब मांगा, सरकार के पास कोई जवाब नहीं बन पाया और आनन फानन में एक विचार बनाया गया कि जो हम नोटिस जारी किए थे, नोटिफिकेशन, उसको हम वापस ले लेते हैं और इलाहाबाद हाई कोर्ट में जाकर कह देंगे कि हमने नोटिफिकेशन वापस ले लिया और जैसा पहले कानून था वैसा ही रहेगा, हम मजदूर भाइयों को काम भी देंगे और पैसे भी देंगे, हर प्रकार की सहूलियत देंगे। आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश सरकार ने यह कहा था कि एक दिन में 8 घंटे के बजाय 12 घंटे काम लेंगे और एक सप्ताह में 72 घंटे काम लेंगे और यह जबरदस्ती काम लेंगे, यह हमारा कानून है। अब उसको करना पड़ गया कि नहीं, 12 घंटे नहीं, अब 8 घंटे ही काम लेंगे और पूरे सप्ताह में मात्र 48 घंटे काम करवाएंगे। जो उसकी छुट्टियां हैं वो छुट्टियां भी मिलेगी। ओवर टाइम का होता यह है कि जितनी आपकी मजदूरी है उसका दुगुना दिया जाता है, ये पहले का कानून है। अब वही कानून चलेगा। कल सोमवार को इलाहाबाद हाई कोर्ट में योगी सरकार हाथ खड़े करके जाएगी और कह देगी कि हम पीछे हट गए, जैसा पहले का कानून है वैसा ही रहेगा। रही बात ये पूरे देश में जो ये 20 लाख करोड़ की पैकेज की बातें हो रही है, राहुल गांधी जी ने एक सवाल किया कि जब बच्चा रोता है तो माँ क्या उसे कर्ज देती है? सरकार भी तो माँ की तरह है। आप कर्ज लेके खड़े हो गए, तरह तरह की पैकेज लेके खड़े हो गए। बैंक कर्ज देने से पहले साख के बारे में पूछती है कि क्या कमाई है, कुछ प्रॉफिट है कि नहीं, कर्ज कैसे लौटाओगे। अगर ये लौटाने के लायक, ये प्रॉफिट के लायक होते तो फिर ये कर्ज लेते ही क्यों? और रही बात ये, मनरेगा के काम को 100 के बजाय 200 दिन करना चाहिए, इनके अकाउंट में डायरेक्ट पैसा जाना चाहिए। दो तरफ तीन तरफ से जब तक इनको सपोर्ट नहीं मिलेगा, ये हमारे प्रवासी मजदूर भाई जो शहर छोड़कर गांव आए हैं ये नहीं संभल पाएंगे। एक सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक यह पता लगा है, जो शुरू शुरू में शहर से आ गए थे हमारे मजदूर भाई गांव, वो तो बिल्कुल स्वस्थ हैं। अभी जो लौट रहे हैं महीना दिन के बाद, डेढ़ महीने के बाद, उनके साथ समस्याएं यह है कि उनमें कोरोना पॉजिटिव ज़्यादा पाए जा रहे हैं। जब डॉक्टरों से पता किया गया कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो उन्होंने बताया कि ये जितने भी मजदूर हैं बॉम्बे के, खास करके महाराष्ट्र से जो लौटे हैं, ये 10 बाय 10 के कमरे में 10-10 मजदूर इकट्ठे होते हैं। सरकार ने सुरक्षा का ध्यान नहीं दिया, इनको ना खाना, ना पानी, ना साफ सुथरी हवा, कुछ ध्यान नहीं दिया, केवल बंद करके रखा, लॉकडाउन करके रखा। ये सब के सब संक्रमित हो रहे हैं। आपको आश्चर्य भरी घटना तब बताऊं कि बीएमसी यानी बॉम्बे का जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, उसकी नाले की साफ सफाई, बाकी जितनी भी शहर के साफ सफाई है, अब मजदूर नहीं मिल रहे हैं। वहां हाहाकार मचा हुआ है क्योंकि मैक्सिमम ज्यादा से ज्यादातर मजदूर बॉम्बे छोड़ चुके हैं। और रही बात ये, कुछ फैक्ट्रियां भी खुली है, फैक्ट्री खुली है परंतु खाली है, वहां मजदूर नजर नहीं आ रहे हैं। मजदूरों का हाहाकार अब शहर में शुरू हुआ है। जैसा कि आप जानते हैं, हम अगला वीडियो आपको देने वाले हैं लॉकडाउन 4 का, कि कौन-कौन सी चीज़ें खुलेगी, कौन-कौन सी चीज़ें बंद रहेगी। खुल तो जाएगी लेकिन चलाएगा कौन, क्योंकि हमारे सारे मजदूर भाई शहर करीब करीब छोड़ चुके हैं। माइग्रेंट रजिस्ट्रेशन करवाकर, जो कि सबसे इजी है, हमने भी सर्च कर लिया, आराम से कोई भी रजिस्ट्रेशन करवा सकता है। जब सरकार से यह सवाल किया कि रजिस्ट्रेशन हो गया, पंजीकरण हो गया, फिर हमारे मजदूर भाई कोई 5 दिन कोई 10 दिन से इंतजार क्यों कर रहे हैं?
आगे से जवाब मिलता है कि एक जिला का जब तक 30 लेबर नहीं होता है हम उठाते ही नहीं। और हमने कई और भी चीज़ें देखी, जैसे हरियाणा रोडवेज, बाकी भी रोडवेज में 3 या 4 व्यक्ति चढ़ गए बस में और शहर का नाम बताए कि उधर चलना है। थोड़ी देर में बस वाले ने उस बस को ही कैंसिल कर दिया, कहा 3 या 4 आदमी को लेके नहीं जाऊंगा, हमें नुकसान होगा। इस तरह की समस्याएं आना शुरू हो गई है। अब आगे की कहानी कैसी रहेगी वह तो हमें न्यूज़ मिलने के बाद बताऊंगा, लेकिन फिलहाल का जो है हमारे मजदूर भाई जब गांव के तरफ रुख किए तो शहर वीरान नजर आने लग गया। अब सरकार को भी समझ में आ रही है कि ये हमारे मजदूर भाई देश के कितने बड़े एसेट्स थे, कितनी बड़ी संपत्ति थे जिसको हमने खोया है, जिसको हमने नाराज किया है। नाराज क्या, सबसे बड़ी बात यह है कि इन्होंने भूखों मारा है, लोगों को रोटियां नहीं दी है, किसी प्रकार की कोई व्यवस्था नहीं की है। अब योगी सरकार को नजर आ रही है कि हाईवे पे बस लगवा दो और इनसे कोई पैसे मत मांगो, खाली बस में इनको पकड़ पकड़ के और बस में बिठा दो ताकि ये पैदल ना चलें, ये रेलवे लाइन से ना चलें। जैसे जैसे लोगों के ऊपर जुल्म बढ़ते गए, सरकार की नज़रों में आता गया और ये सरकार चौकन्नी होती गई। सबसे बड़ी बात आपको हम ये बताएं कि ये जो श्रमिक कानून के ऊपर जो दबाव हम लोगों ने बनाया, आपने हमारा सहयोग किया, आप हमें कमेंट्स करते हैं, तमाम comment सरकार तक जाती है। आपका एक एक सब्सक्राइब सरकार के मुंह पर तमाचा बनकर लगता है कि हम आपके पक्ष में बोलते हैं, सरकार दबाव में आती है, हमारा झुंड बहुत बड़ा होता जा रहा है। और इस तरह से ये श्रमिक कानून में बदलाव कर पाए। अगर यूं ही आपका हमारा साथ बना रहेगा, हम जुल्म होने नहीं देंगे, हर चीज़ हर बातें वो उठाएंगे और सरकार की आंख खोलते रहेंगे। हम फिर आपके सामने अगला वीडियो लेकर प्रस्तुत होने वाले हैं Lockdown 4 का। ये कैसा रहेगा, कहां-कहां से ट्रेन चालू हो रही है, कहां-कहां से बसें चालू हो रही है, कौन-कौन से बाजार खुलेंगे, क्या-क्या चीज़ें खुलेगा और हमारे मजदूर भाइयों को क्या-क्या सरकार की तरफ से रियायतें दी जा रही है, हम सब कुछ बताएंगे अगले वीडियो में। आप बने रहिए Bihari Sultan channel के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय भीम, जय भारत।